इसकी खासियत भी है कि मान लो कि कोई भी वायरस, कोई भी बैक्टीरिया ना, कोई भी फंगस अगर आपके बॉडी के अंदर प्रवेश करता है ना, तो पहले तो बॉडी क्या करती है, समझ नहीं पाती कि हमारे अंदर क्या हो गया। लेकिन जब दोबारा वही बैक्टीरिया वायरस सब बॉडी के अंदर प्रवेश करता है तो वो तैयार रहता है कि भैया इससे तो हम परिचित हैं, इससे तो हम लड़ सकते हैं, है ना। तो इसीलिए ऐसी इसी तरह से जीवन में समस्याएं भी आती हैं। तो जब समस्याएं आती हैं तो पहले तो इंसान घबरा जाता है, लेकिन उस समस्याओं से निपटने का हुनर वो सीख जाता है। लेकिन जीवन में जब उसके पास दोबारा वही समस्या आती है तो उसके लिए बड़ा आसान है, ये तो नॉर्मल बात है। किसी अनुभवी व्यक्ति से पूछो जो अनुभव जिसके पास है जीवन का, तो कहता है, जैसे मान लो कोई समस्या बताते हैं तो कहता है अरे यार ये तो नॉर्मल बात है, ये तो होता ही रहता है। क्यों? क्योंकि उसने जो है कि उसने इस चीज़ का अनुभव कर लिया है, उस चीज़ को सीख लिया है। ठीक, अगर समस्या आने पर अगर ये घबरा जाती तो क्या ये लड़ पाती? नहीं लड़ पाती ना। तो इसीलिए।